नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज मैं आपको चिरौंजी से मिलने वाले कुछ फ़ायदों के बारे में बताऊंगी। दोस्तों, चिरौंजी सूखे मेवे की तरह प्रयोग की जाती है। इसका प्रयोग भारतीय पकवानों, मिठाइयों और खीर इत्यादि में किया जाता है। चिरौंजी की खेती दक्षिण भारत, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश और छोटा नागपुर आदि जगहों पर की जाती है। दोस्तों, चिरौंजी का जो वृक्ष होता है वो अधिकतर सूखे और पर्वतीय देशों में ही पाया जाता है। चिरौंजी में बहुत से vitamin C, vitamin B one, B two और नियासिन पाए जाते हैं। तो आइए जानते हैं चिरौंजी से मिलने वाले कुछ फ़ायदों के बारे में, जिससे आप अच्छी सेहत भी बना सकते हैं और स्वस्थ जीवन भी जी सकते हैं। इसे जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें, ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, अगर आप सर्दी ज़ुकाम से परेशान हैं तो इसके लिए आप चिरौंजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए पाँच से दस ग्राम चिरौंजी को लेकर आप उसे तवे पर अच्छे से सेक लीजिए। उसके बाद इसका पाउडर बनाकर दूध के साथ दिन में दो बार इसका सेवन कीजिए। इससे आपकी सर्दी ज़ुकाम में आपको बहुत ही जल्दी आराम मिल जाएगा। वहीं अगर आप मुहासे की समस्या से परेशान हैं तो इसके लिए भी आप चिरौंजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इसे इस्तेमाल करने के लिए चिरौंजी पाउडर में गुलाब जल को मिलाकर इस पेस्ट को 20 मिनट तक अपने चेहरे पर लगाइए, फिर धो लीजिए। ऐसा करने से आपके चेहरे के मुहासे तो ख़त्म हो ही जाएंगे, साथ ही आपके फेस पर एक ग्लो भी आ जाएगा। दोस्तों, तो आप इसे ज़रूर इस्तेमाल करके देखिए, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों, ये थी चिरौंजी से रिलेटेड जानकारी। यदि आपको हमारे द्वारा दी गई यह इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।